तो जी हाँ दोस्तों, आखिरकार आज माल्ती चोहान ने अपना बदला पूरा कर ही लिया दोस्तों आज माल्ती अपना बदला एक नागिन के रुप में अपनी सौतन राधिका से ले ही लिया जी हाँ दोस्तों, जैसा कि आप सभी जानते ही होंगे मालती और विश्णु के प्यार में खटास घोलने वाली लड़की कोई और नहीं, बलकि राधिका ही थी मालती आज नागिन का रुप धारण कर अपना बदला पूरा करने विश्णु राज और उन सभी आरोपियों के घर पर आई थी और राधिका से अपना बदला लेने के बाद चली गई दोस्तों, आप लोग अपने मुबाइल पर देख रहे होंगे, किस तरह आज मालती इस घर में पकड़ी गई है? सपेरा ने साफ साफ कह दिया, ये कोई मामूली नागिन नहीं है, बलकि अपना बदला पूरा करने के मकसद से आई है दोस्तों, मालती चौहान शुरू से ही जानती थी, उसका घर फूटने के पीछे वो राधिका ही जिम्मेदार थी और तो और वो विश्नु राधिका से प्रेम करने लगा था, जिसके चलते उस बिचारी मालती को बली का बकरा बना दिया दोस्तों, आज मालती ने अपना बदला पूरा कर लिया शायद हो सकता भगवान, अब मालती के आत्मा को शान्ती दे आप भी मालती के आत्मा की शान्ती के लिए भगवान से प्रार्थना जरूर करें धन्यवाद